तो Hallo dosto, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ कि सभी दोस्त बढ़िया ही होंगे। तो आज की वीडियो में हम एक pc build करने वाले हैं जिसमें मतलब कि आप free fire मतलब एकदम मक्खन की तरह खेल पाओगे। तो आज की वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लेना, आपको भी समझ में आ जाएगा कि आप लोग मतलब बीस हज़ार के बजट में एक अच्छा pc build कर सकते हो मतलब। ओके, तो बीस हज़ार बजट होगा हमारा। बीस हज़ार बजट में आपको मतलब gaming pc तो नहीं बोल सकते, मतलब कि इसमें free fire तो आप मतलब बहुत बढ़िया खेल सकते हो, इतना कंफर्म मैं आपको बोल दूंगा। Free fire तो आपका मतलब एकदम मक्खन की तरह चलेगा और इसमें आप मतलब लाइव स्ट्रीम करना चाहते हो तो कर सकते हो, लाइव स्ट्रीम भी हो जाएगा आराम से। ओके, तो अब बढ़ते हैं जल्दी से वीडियो की ओर। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगी है, तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो अब करते हैं वीडियो को स्टार्ट। फिर आपको पता ही होगा कि pc बनाने के लिए हमें उनके पार्ट्स की ज़रूरत पड़ती है, तो हमें पार्ट्स कहाँ से मतलब परचेज़ करने हैं सारा कुछ दिखाएंगे, प्राइस भी दिखाएंगे आपको सारा कुछ। ओके ओके, तो हमने सारा कुछ उसको कैलकुलेट करके मतलब कि मैंने खुद ने उसी मतलब मेरा भी इतना बजट नहीं था, तो मैंने भी अभी एक pc बनवाया है, क्योंकि पहले मेरे पास बहुत कम मतलब दो जी बी RAM वाला pc था, तो उस पर तो मतलब बहुत ही मुश्किल होता है मतलब free fire खेलना या फिर जी टी ए फाइव वगैरह। ओके, तो फिर मैंने भी अभी अपग्रेड करवाया था pc को, तो इसीलिए मैं मतलब जो मैंने फ्यूचर डलवाए हैं ना, मैंने मतलब कि खुद ने वही आपको बताऊंगा कि उसमें आपको मतलब कैसा गेम प्ले देखने को मिल रहा है। ओके, मेरे को तो बहुत बढ़िया देखने को मिला है गेम प्ले, आपको मैं बताऊंगा वही कैसे आपको pc build करवाना है। ओके, अगर आपको थोड़ा बहुत मतलब porsasar चेंज करना है या फिर मतलब पच्चीस हज़ार बजट मतलब हो जाए आपका, तो आप मतलब और बढ़िया गेम प्ले कर सकते हो, उससे आपका ग्राफिक कार्ड बढ़िया लग जाएगा, porsasar तो मतलब एकदम मक्खन की तरह आपको लगवा कर दूंगा। ओके, तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे हमारे जो मतलब pc का मेन porsasar की। ओके, तो porsasar आपको दिखा देते हैं कौन सा आपको लगाना है। तो आपको जो ये स्क्रीन पे porsasar देखने को मिल रहा है, ये porsasar है Intel core i five. Okay, i five porsasar है, ये आपको लगवाना है। आई फाइव फोर जनरेशन लगवा सकते हो। ओके, ये थ्री जनरेशन था, मैंने फोर जनरेशन लगवाया है क्योंकि ऑनलाइन पे मैंने बहुत सर्च किया लेकिन मेरे को नहीं मिला फोर जनरेशन। आप लोकल मार्केट से अगर pc build करवाओगे ना, एक तो आपको मतलब क-, मतलब कि बहुत सस्ता पड़ेगा ऑनलाइन बहुत ज़्यादा मतलब इनका रेट बता रखा होता है, लेकिन ऑफलाइन में मतलब बहुत ज़्यादा सस्ता होता है। तो आपको ऑफलाइन ही pc build करवाना है। अगर आप ऑनलाइन के चक्कर में जाओगे तो थोड़ा सा आपको ज़्यादा बजट मतलब कि बीस हज़ार फिर तो आपका कंफर्म लगेगा। अगर ऑफलाइन जाओगे तो आपका मतलब पंद्रह हज़ार भी लग सकता है, पाँच हज़ार का सीधा फ़र्क आ जाएगा। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये कोशिश करनी है कि ऑफलाइन आप pc build करवाओ। ओके, तो ये हमारा porsasar था आई फाइव फोर्थ जनरेशन, ये आपको पड़ेगा तिरतालीस सौ का। ओके, तो ये porsasar आपको लगवा देना है। उसके बाद अब चलते हैं motherboard कौन सा आपको लगवाना है। motherboard आपको मैं बता देता हूँ मैंने कौन सा लगवाया। गाइस जो आपको motherboard लगवाना है ना उसका नाम है एच जब्रोनिक एच मतलब सिक्सटी वन। ओके, तो ये आपको motherboard लगवा लेना है अपने pc में। ये आपको पड़ेगा पैंतीस सौ का पड़ेगा। ओके, पैंतीस सौ का ये आपको motherboard पड़ेगा, तो आपको इसे लगवाना है। ये मतलब बहुत ही बढ़िया है हमारा porsasar, मतलब कि motherboard सॉरी। ओके, तो यही मैंने भी motherboard लगवाया है। मतलब इसमें आप ग्राफिक कार्ड मतलब कितना भी बड़ा हो लगवा सकते हो, और आठ मतलब सोलह जी बी रैम लग जाएगी, सोलह जी बी। ओके, तो मतलब आठ आठ जी बी की दो स्टिक लगाओगे, सोलह जी बी रैम तो बहुत बढ़िया होती है, मतलब कि सोलह जी बी की तो कोई रीस ही नहीं है। ओके, तो मतलब free fire तो आपका एकदम मक्खन की तरह मतलब आठ जी बी पे ही चलता है, चार जी बी हो ना तो भी अच्छे से चल जाता है free fire. ओके, तो अगर आपके pc में आठ जी बी रैम होगा तो स्ट्रीमिंग भी आप कर सकते हो। तो इसीलिए मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप लोग मतलब रैम लगवाओ। तो मैं अब बता देता हूँ आपको रैम कौन सी इसमें लगेगी और कितने में आपको पड़ेगी। ओके, तो motherboard आपको पड़ेगा पैंतीस सौ रुपये का। तो अब चलते हैं हमारी रैम की ओर। आपको स्क्रीन पे डी डी आर थ्री की ये रैम देखने को मिल रही है। ओके, ये रैम आपको पड़ेगी एक हज़ार रुपये की, चार जी बी रैम मिलेगी। ओके, तो आपको दो स्टिक मंगवा लेनी है चार चार जी बी की, मतलब दो स्टिक आपको पड़ गई दो हज़ार रुपये की। दो हज़ार रुपये की आपको रैम ही देखने को मिल रही है। ओके, तो इतना सस्ता मतलब रैम ही आपको देखने को मिल रहा है। और इस pc में आपको SSD भी लगवाना पड़ेगा, क्योंकि आप free fire खेलना चाहते हो तो आपको फास्ट ही मतलब चलाओगे pc को, तो SSD ज़रूर हम रेकमेंड करेंगे हर बंदे को। तो SSD भी बताएंगे कौन सी आपको लगवानी है, कितनी लगवानी है। बाकी आप हार्ड डिस्क खुद लगवाओगे। ओके, हार्ड डिस्क हमने इसमें नहीं की ऐड, क्योंकि हार्ड डिस्क आपको मतलब कि कुछ लोगों को कितनी लगवानी होती, कुछ को कितनी, तो इसलिए हार्ड डिस्क हमने मतलब रेकमेंड नहीं की है। बाकी ग्राफिक कार्ड अब बता देते हैं आपको ग्राफिक कार्ड कौन सा आपका मतलब लगवा सकते हो, कितना बजट में इस मतलब free fire अच्छे से चल जाए, वो ग्राफिक कार्ड भी आपको दिखा देते हैं। आप में से कुछ लोग मतलब जो pc के बारे में थोड़ी सी नॉलेज रखते हैं उनको तो पता होगा ये है।
G T seven ten graphic card है उसकी तरफ से आता है। एनवीडिया, कुछ लोग एनवीडिया नाम से भी जानते हैं, एनवीडिया सेवन टेन नाम से आता है। तो ये आपको ग्राफिक कार्ड पड़ेगा पाँच हज़ार रुपये में। ओके, पाँच हज़ार रुपये में पड़ेगा ये आपको ग्राफिक कार्ड। ओके, तो ये इतना बढ़िया तो ग्राफिक कार्ड नहीं मैं इसे कहूँगा, लेकिन अगर आपको ओनली free fire खेलनी है तो आप इस ग्राफिक कार्ड पे जा सकते हो। अगर आपको जी टी ए फाइव भी खेलनी है तो आपको मैं रेकमेंड नहीं करूँगा, क्योंकि इस पे मतलब इतने चल तो जाएगी मतलब ग्राफिक कार्ड पे आराम से चल जाएगी, लेकिन इस पे इतने अच्छे ग्राफिक देखने को नहीं मिलेंगे आपको। तो इसीलिए मैं आपको बोलूँगा कि आप इससे भी बढ़िया थोड़ा सा ग्राफिक देख लेना। बाकी आपको कुछ समझ ना आए तो मेरे को comment कर देना, मैं आपको बता दूंगा। आप बजट बता देना आपका कि कितने वाला, मतलब तो मैं आपको बता दूंगा ग्राफिक कार्ड आप कौन सा लो, बजट बता देना। ओके, बाकी आप मेरे को इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, नीचे इंस्टाग्राम आईडी दे रखी है डिस्क्रिप्शन में मेरी। ओके, तो अब बढ़ते हैं हमारे Kabenet. तो इसमें हमने Kabenet भी ऐड कर दिया, ऐसे ही कर दिया है। ओके, Kabenet तो आपको पता ही है, मतलब कोई सा भी हम लगवा सकते हैं। तो Kabenet भी मैंने एक ऐड कर दिया है ताकि पूरा पीसी हो सके। ओके, तो अब मैं बता देता हूँ आपको Kabenet कौन सा लगवाना है। तो ये आपको Kabenet लगवा लेना जो मैंने आपको स्क्रीन पे दिखा रखा है। ओके, तो आपको Kabenet तो कोई सा भी लगवा सकते हो तीन हज़ार बजट में। ओके, तो बहुत बढ़िया Kabenet आपको मिल जाएगा। तो अब आपको बात मतलब बात करते हैं हम हमारे SSD की। को आपको कौन सा लगवाना, वो आपको SSD तो ज़रूर ही लगवानी है। जो मैं ये आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ ना, 240 की है ये SSD, दो सौ चालीस जी बी इसमें आपको देखने को मिलेगी। इससे क्या होगा, SSD से क्या होता है कुछ लोगों को पता नहीं है, उनको मैं बता देता हूँ। SSD से आपको ये होगा कि आप मतलब जब भी अपने पीसी को मतलब चालू करोगे तो फास्ट होगा। ओके, तो इससे मतलब कि गेम भी फास्ट हो जाएगी, मतलब बहुत कुछ बढ़िया हो जाएगा। मतलब जो आपका कुछ एरर वगैरह आता है वो इससे नहीं आएगा। सब मतलब जितना भी कुछ आप चलाओगे porsasar पे भी ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा। ओके, तो इससे आपको बहुत फ़ायदा होने वाला है SSD लगवाने से। तो SSD आपको ज़रूर लगवानी है 240 की, ये जो मैंने आपको बताई है ये पड़ेगी आपको सत्ताईस सौ रुपये में। ओके, तो आपको मतलब ऑफलाइन बिल्ड करवाओगे तो आपको बहुत कम देखने को मिलेगा। मेरे लगे थे ऑफलाइन, मैंने इसको बिल्ड करवाया था तो मेरे लगे थे इसमें बारह हज़ार रुपये। बस बारह हज़ार में मैंने ये pc build कर दिया था। लेकिन मैंने ग्राफिक कार्ड थोड़ा सा बड़ा लगवाया है क्योंकि मेरे को जी टी ए फाइव भी खेलना होता है, free fire इतना मैं नहीं खेलता हूँ, तो इसीलिए। ओके, तो और आपको एक लगवा लेनी है पावर सप्लाई, मैंने ऐसे ही ऐड कर दी है। पावर सप्लाई तो आपको पता ही होगा कि हर पीसी में लगती लगती है। ओके, तो पावर सप्लाई आपको मैं बता देता हूँ, आपको छः सौ रुपये की पड़ेगी पावर सप्लाई, मैं आपको दिखा भी देता हूँ। ओके, आपको पावर सप्लाई लगवा लेनी है, जेब्रोनिक की है। ओके, तो छः सौ रुपये की है बस, मतलब बहुत बढ़िया पावर सप्लाई है, मेरे खुद के पीसी में यही पावर सप्लाई चल रही है। ओके, तो पाँच से छः साल हो गए हैं मेरे पीसी को, मतलब तभी मैं दो जी बी रैम में खेलता था, मतलब जी टी ए सैंड्रस हो गया, वाइस सिटी हो गया, ऐसी गेम मैं खेलता हूँ, मतलब open world game free fire मतलब बहुत कम खेलता हूँ। तो free fire मैंने देखा था अपने पीसी में इंस्टॉल करके, मेरे पीसी में बहुत बढ़िया चल रहा था, इसीलिए मैंने सोचा कि एक वीडियो बना देते हैं बीस हज़ार बजट free fire. तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for this video watching. तो वीडियो पसंद आई लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करते जाना।